Hello students, my name is Dr.Rajesh Kumar Sharma, Assistant Professor, Department CT, College IPM Ghaziabad. Subject Teacher Teaching and Technology, Topic Strategies for Professional Development of Teachers. तो आज छात्रों, आज का जो टॉपिक है वो है strategies for professional development of teachers, अर्थात अध्यापकों के वृत्तिक विकास हेतु नीतियाँ, अर्थात कौन-कौन सी ऐसी स्ट्रेटजीज हैं जिनके आधार पर teachers को अपने संगठन में या अपने अध्यापकीय समूह में कौन-कौन से व्यावसायिक कार्य किए जाते हैं और किस आधार पर उनके Ethical कोड का निर्माण होता है, इसके बारे में आज चर्चा करेंगे। उसके बाद आता है, पहले ही है the professional organisation of teachers. Professional organisation of teachers में आते हैं अध्यापक व्यवसाय संघ का संगठन। India has many teachers association which provides guidelines of in service teaching as salary matter. India में बहुत सारी teachers एसोसिएशन हैं जो प्रोवाइड कराती हैं गाइडलाइंस, जो सेवा में हैं, अध्यापक कार्य करते हैं, जिनमें बहुत सी सैलरी से संबंधित समस्याएँ होती हैं, उनको दूर करने का काम। The professional organisation of teachers in USA develop the quality method in education. जो professional organisation अमेरिका की professional organisation है वो केवल क्वालिटी एजुकेशन पर जोर देती है, वहाँ पर सैलरी मैटर का इतना प्रभाव नहीं है। The professional organisation of teachers are working in present time. और professional organisation हमारे इस इंडिया में जो इस समय चल रही हैं, एक तो ए I F E A है, जिसके फुल फॉर्म है a All India Federation of Education Association, एक है I A T E, Indian Association of Teacher Educators. उसके बाद आते हैं functions of teacher professional organisation, अर्थात अध्यापक व्यवसायी संघ के कार्य। अध्यापक व्यवसायी संघ के कार्य कौन कौन से हैं? Main function of teacher professional organisations, number एक है to maintain the economic condition basis on membership. Economic condition को, मेंबरशिप को मेंटेन करना। To publish the research work and book material. अध्यापक शिक्षा, अध्यापक संघ का कार्य है रिसर्च वर्क को और बुक मटेरियल को पब्लिश कराने में आगे बढ़ाने का कार्य, पब्लिकेशन का, प्रकाशन का काम भी professional organisation का है। To participate in educational planning, educational planning में पार्टिसिपेट करने का काम, कौन कौन से, किस प्रकार से अपने एजुकेशन को क्वालिटी एजुकेशन बनाया था, किस प्रकार अच्छे एजुकेशन के लिए सेमिनार वर्कशॉप का निर्माण किया जा सकता है और कौन कौन से टॉपिक लाए जा सकते हैं, किन पर डिबेट कराई जा सकती हैं, कौन कौन से संशोधन किए जा सकते हैं, इनका इस प्रकार to participate in educational planning. To maintain the vocational subject, vocational subject को भी मेंटेन करने के लिए, क्योंकि बहुत से वोकेशनल सब्जेक्ट हैं जिनके द्वारा हम फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों रूप से ही हम लाभ लेते हैं। To maintain the democratic values nowadays, और डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ का भी आज के समय में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आज के समय में, क्योंकि मूल्य बिना मूल्य के, मूल्य values is need of the day, मूल्यों के आधार पर ही आज हम अपने दैनिक जीवन में शांति, प्रेम, भाईचारा बना सकते हैं। उसके बाद आता है Ethical code for teachers, अर्थात अध्यापकों के लिए नैतिक सहायता। Specimen of an oath for teachers, किसी भी एक Teacher के लिए जो एक जो अध्यापकों के लिए शपथ का एक उदाहरण है। जैसे कहते हैं आप जो शपथ देखते हैं, हमारे जो मंत्रीगण होते हैं, नेतागण होते हैं, एमएलए एमपी होते हैं, ये हमारे यहाँ तक कि जजेस भी होते हैं, सभी शपथ लेते हैं और वो अपने शपथ के आधार पर ये विश्वास करते हैं कि कि मैं सम्मान से हर चीज़ को बहुत ईमानदारी से करूँगा। ऐसे ही यहाँ पर कहा जाता है कि मैं परमात्मा के नाम पर शपथ खाता हूँ कि मैं अपने व्यवसाय में पूर्ण विश्वास व सम्मान करूँगा और अपने कर्तव्यों और अपनी क्षमता ईमानदारी के साथ पालन करूँगा और मैं निम्नलिखित नीति संहिता के अनुसार निर्माण करूँगा। कौन कौन सा? नंबर एक, ऑब्लिगेशंस टुवर्ड्स स्टूडेंट, अर्थात विद्यार्थियों के प्रति कर्तव्य। मैं अपने विद्यार्थियों के ज्ञान व कौशल के संदर्भ में मार्गदर्शन करूँगा, उन्हें प्रजातांत्रिक जीवन ढांचे के लिए तैयार करूँगा और उन्हें खुशहाल, महत्वपूर्ण व आत्मनिर्भर बनाने में सहयोग दूँगा। पहली बात। दूसरी चीज, ऑब्लिगेशंस टुवर्ड्स कम्युनिटी, समुदाय के प्रति दायित्व। मैं स्कूल और समुदाय के बीच विश्वसनीय स्थान बनाऊँगा और इन संबंधों को मैत्रीपूर्ण सहयोग में निर्माणात्मक ढंग से लागू करूँगा। उसके बाद ऑब्लिगेशंस टुवर्ड्स कम्युनिटी, व्यवसाय टुवर्ड्स कम्युनिटी, समुदाय के प्रति। और उसके बाद आता है ऑब्लिगेशन टुवर्ड्स प्रोफेशन, अर्थात व्यवसाय के प्रति कर्तव्य। मैं पूर्ण लगन व सावधानी के साथ अपने व्यवसाय में प्रति सभी जितने भी कर्तव्य हैं उनका पालन करूँगा। Obligations towards professions, towards parents, parents माता पिता के प्रति कर्तव्य। मैं बच्चों को सामाजिक स्वीकार्य व महत्वपूर्ण बनाने के दायित्व में माता पिता को संपूर्ण सहयोग दूँगा, उनका सम्मान करूँगा तथा उनकी प्रत्येक उनके दिए गए उनके आदेशों का मैं पालन करूँगा। ऑब्लिगेशंस टुवर्ड अथॉरिटीज़, उच्च प्रशासन के प्रति कर्तव्य। मैं उच्च प्रशासन का आदर करूँगा और ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा जो संस्था के कल्याण के विरुद्ध हो। अर्थात ये सारे निर्देश हमें निर्मित नीति संहिता को व्यवहारिक रूप से प्रयोग लाया जा सकता है और इसी के आधार पर हम code of ethics for teachers की जो बात करते हैं उसको हम पूर्ण कर सकते हैं।
उसके बाद आता है code of ethics for teaching profession. Teaching profession में कौन कौन से code of ethics आते हैं? रिगार्डिंग क्लासरूम टीचिंग, नंबर एक, रेगुलर इन स्कूल, स्कूल में रेगुलर रहना। In time in class, class में टाइमिंग के आधार पर बिल्कुल तैयार रहना। वेल प्रिपेयर्ड, अर्थात जब पढ़ाते हैं वो कंटेंट पूरी नॉलेज होनी चाहिए, उसको पूरा पता होना चाहिए। छात्रों को पूरी तरह समझाने के लिए हमारे पास किसी भी प्रकार के लिए लैक नहीं होना चाहिए। नो वैक टॉक्स और किसी प्रकार की इधर उधर की बातचीत नहीं होनी चाहिए। कोई गलत बात अपने मुँह से नहीं निकालनी चाहिए। रेगुलर होमवर्क और छात्रों को लगातार होमवर्क भी दिया जाए, जिससे कि छात्र अपने उस टॉपिक पर, उस कंटेंट पर नॉलेज बनाए रखें, ज्ञान बनाए रखें और उसको एक एक बात को समझें। और use of audio visual aids, और ऑडियो विजुअल एड में जितनी भी दृश्य सामग्री हैं छात्रों को जो पढ़ाया जाए तो दृश्य सामग्री के द्वारा पढ़ाया जाए, क्योंकि विदाउट ऑडियो विजुअल एड के हम छात्रों को कंटेंट की पूरी नॉलेज, डीपली नॉलेज नहीं दे सकते। और क्वालिटी एजुकेशन में ऑडियो विजुअल एड का अपने आप में महत्वपूर्ण स्थान है। उसके बाद आता है रिगार्डिंग एग्जामिनेशन। एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग भी हमारे कुछ code of ethics आते हैं। सीक्रेसी, जब हम एग्ज़ाम लेते हैं तो सीक्रेसी होनी चाहिए, किसी को कोई एग्ज़ाम के बारे में पता नहीं होना चाहिए, कोई क्वेश्चन पेपर के बारे में, कोई क्वेश्चन के बारे में, अनबायस्ड और किसी भी प्रकार से हमें बायस्ड भी नहीं होना चाहिए। जैसे कि हम कोई बच्चा जिससे हम जानते हैं उसके बारे में कुछ बात बताएँ या किसी तथ्य को बताएँ, किसी प्रश्न को बताएँ, किसी उत्तर को बताएँ, अर्थात किसी प्रकार का हमें बायस्ड नहीं होना चाहिए। रिगार्डिंग मॉरलिटी अर्थात नैतिकता संबंधी, छात्रों को प्राइवेट ट्यूशन के लिए कोई भी बाध्य न करें, मॉरलिटी बनाए रखें, छात्र को निधि के अनुसार उनका उचित उपयोग किया जाए। प्राइवेट ट्यूशन है, स्टूडेंट फंड है, रिलेशन विद स्टूडेंट है, और यूनिफॉर्म बिहेवियर, हमेशा व्यवहार एक सा रखना चाहिए, कास्ट वाइज और किसी भी प्रकार के छात्र के साथ कोई कास्ट की बात न की जाए, जाति पाति की कोई बात न की जाए। सभी अध्यापक के लिए सभी छात्र समान हैं, ये हमारे शिक्षण व्यवसाय संबंधी आचार संहिता है। उसके बाद आता है रिलेशन विद कलीग्स, और अपने जो साथी हैं, अपने साथी जो हैं, अपने कलीग्स हैं, उनके साथ भी बराबर प्रॉपर रेस्पेक्ट दिया जाए, उनकी कोई आलोचना, नो क्रिटिसिज्म, कोई आलोचना ना की जाए। रिलेशन विद पेरेंट्स और माता पिता के साथ भी रिलेशन जो हो वो उच्च कोटि के हों, उनकी बातों को, उनके आदेशों का एक एक पालन किया जाए। प्रोफेशनल ग्रोथ और अपनी प्रोफेशनल ग्रोथ भी की जाए। जिस व्यवसाय में हम कार्य करते हैं उससे संदर्भ पुस्तकों को, क्रियाओं का अध्ययन किया जाए और सेमिनार का, वर्कशॉप का यूज़ किया जाए और Teacher संगठन जो है उसके उसको मजबूत किया जाए, उसके साथ साथ हमें चलना चाहिए। और इसी आधार पर हम अपने इन शिक्षण व्यवसाय संबंधी आचार संहिता का पालन कर सकते हैं। Thank you.